हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए इस सेक्शन में हम बात कर लेते हैं कल के लिए कौन सा स्टॉक बेहतर है स्विंग के लिए वन टू सेवन डेज के अंदर फाइव दिसंबर को, और पिछला जो स्टॉक हमने लिया था उसके बारे में भी एनालिसिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, ये वीडियो प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए मोटो है आपको सिखाना, आपको इंडिपेंडेंट बनाना, ताकि आप खुद चार्ट वगैरह देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं उन पांच स्टॉक की जो वीकली बेसिस पे हमने लिया है, हम उसको ट्रैक भी कर रहे हैं। बर्जर पेंट अभी तक टू परसेंट का प्रॉफिट हमें आ चुका है, दीपक नाइट्राइट में वन पॉइंट टू सिक्स परसेंट का, टाटा स्टील में थ्री पॉइंट सिक्स फोर परसेंट का, एबीबी में आ चुका है टेन पॉइंट थ्री जीरो परसेंट का, यानी उन्नीस हजार का प्रॉफिट हमें एबीबी में आ चुका है। मैक्सिमम लॉस हमारा फाइव थाउजेंड था। बजाज फिनसर्व में हमें आ चुका है थ्री पॉइंट फोर फाइव परसेंट का प्रॉफिट। सो, ये हमारा है अट्ठाईस नवंबर का हमने इस पांच stocks में पोजीशन बनाए थे और हमारा अभी जो रिस्क आ चुका है, हम वीक बेसिस पे स्टॉप लॉस को अपडेट कर रहे हैं, तो अभी हमारा जो मैक्स लॉस आ चुका है, यानी हमारा जो रिस्क है केवल सोलह सौ पंचानवे रुपए का रिस्क है। दीपक नाइट्राइट में जो रिस्क है थ्री एट सिक्स वन का रिस्क है। एबीबी में हम रिस्क फ्री हो चुके हैं, हम फोर एटी थ्री रुपीज में प्रॉफिट में। फिर नेक्स्ट वीक में हम इस सारे एसएल्स को अपडेट करेंगे और हम टारगेट को ओपन रख रहे हैं। मार्केट ये जितना दे दे उतना हम ले लेंगे, हम अपना एसएल बस ट्रेल करेंगे। अब आ जाते हैं आज के लिए जो मैंने आपको स्टॉक दिया था चार दिसंबर को, G N F C, V D L और आई टी सी, जो कि ये हमने प्राइस कल बताया था। मैक्स लॉस हम लेके चले थे फाइव सिक्स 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 जीरो। तो देखते हैं आज कैसा परफॉर्म हुआ है और क्या <clears throat> फिर आ, कैसा परफॉर्मेंस किया आज मार्केट में और कल के लिए कौन सा बेहतरीन stocks होगा उसके बारे में भी आपसे डिस्कस करेंगे। सो, पहला जो स्टॉक है इसके बारे में डिस्कस करेंगे वो है जीएनएफसी। देखते हैं जीएनएफसी ने आज कैसा परफॉर्म किया है। तो ये रहा जीएनएफसी का चार्ट एक दिन के बेसिस पे। तो देखिए हमने एक दिसंबर आ, कल हमने एनालिसिस किया था, इसका मैक्सिमम हाई लगा लग चुका था सेवन जीरो एट का और आज ये लगा है सेवन टू सिक्स का सबसे ज्यादा हाई, यानी लगभग उन्नीस से बीस रुपए का मोमेंट हमको यहाँ देखने को मिला है। और यहाँ पे ऑलरेडी हमारे तीन स्ट्रेटेजी को ये मैच कर रहा था, ट्वेंटी ऊपर, फिफ्टी जस्ट उसके नीचे, एंड स्टॉकिस्टिक आरएसआई ट्वेंटी से एटी की तरफ, आरएसआई हमारा फिफ्टी से ऊपर की तरफ, तीन स्ट्रेटेजी हमारा मैच कर रहा था और हमने यहाँ बाइंग पोजीशन बनाया था। और जो हमारा स्टॉप लॉस था वो हमने ये रखा था। आ, अभी ये करंट डे चल रहा है, जस्ट उसका पिछला दिन, फिर ये इसका इस दिन का लो यानी छह सौ अस्सी रुपये का हमारा यहाँ लो था। सो, अब हमारा टारगेट क्या है? पहला टारगेट ऑलरेडी हमारा लगभग सात सौ तीस रुपये का यहाँ पहला टारगेट है, सात सौ छब्बीस रुपये ऑलरेडी आ चुका है और हमारे पास ऑप्शन है सात सौ इकहत्तर भी जाने का, सात सौ छियालीस तक भी जाने का, जो हमने आपको बताया था। तो ये होगा हमारा पहला स्टॉक। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं दूसरे स्टॉक की। दूसरा स्टॉक कौन सा है? वीडीएल। वीडीएल ने आज कैसा परफॉर्म किया उसके लिए देख लेते हैं। तो ये हमारे पास आ गया वीडीएल।
वीडीएल का डेली चार्ट, तो आप देखिए 1 दिसंबर को इसका जो हाई लगा था 242 का लगा था, यहाँ आप हाई देख सकते हैं 242 का, और आज का जो हाई लगा है वो 244 का लगा है। तो अभी बहुत ज़्यादा मोमेंट तो नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी दो रुपये का मोमेंट हुआ है। और यहाँ पे अगर आप हमारा एनालिसिस देखेंगे तो 20 ऊपर 50 जस्ट उसके नीचे, यानी हमारा पहला कंडीशन यहाँ मैच हुआ था। 20 से 80 की तरफ जा रहा है स्टॉकिस्टिक आरएसआई जो कि है ओवर सोल्ड जोन से ओवर बॉट जोन की तरफ जा रहा है, यानी सेकंड कंडीशन भी हमारा यहाँ मैच हुआ था। और तीसरा 50 को क्रॉस करते हुए रिलेटिव स्ट्रेंथ, जिसमें स्ट्रेंथ पता चलता है, ये तीसरा भी हमारा मैच किया था। तो हमने पोजीशन बनाया था लगभग यहाँ, और यहाँ का टारगेट है 253 तक का टारगेट है, और अभी रेजिस्टेंस 262 पे भी है, तो यहाँ 260 इसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। और टारगेट के लिए हमने ऑलरेडी आपसे एक्सेल शीट शेयर किया है कि अगर आपने 244 में एंट्री लिया होगा, 230 का आपका स्टॉप लॉस होगा, तो आपका टारगेट 258, 272 बनता है। और वो हम चार्ट में देख सकते हैं, आ, 276 यहाँ पे हमारा आर थ्री का टारगेट तक जा सकता है। तो चलिए तीसरे stocks की बात कर लेते हैं। तो तीसरा जो स्टॉक था वो निकल के आ रहा था आईटीसी का। तो आईटीसी में देखते हैं आईटीसी ने आज कैसा परफॉर्म किया। तो ये रहा हमारे पास आईटीसी का स्टॉक। तो आईटीसी का स्टॉक 1 दिसंबर को इसका जो हाई लगा था 450.95 का हाई लगा था, और आज जो हाई लगा है 4 दिसंबर को वो लगा है चार सौ छप्पन दशमलव चालीस, यानी लगभग सिक्स रुपीज का मूवमेंट यहाँ हुआ है। और ऑलरेडी यहाँ पे बाइंग सिग्नल आ गया वन डे के पास। कल तक बाइंग सिग्नल नहीं था, कल तक था ये इसको तोड़ेगा, और आज बाइंग सिग्नल इसमें हमने रिस्क लिया था क्योंकि हमारा दो स्ट्रैटेजी मैच हो रहा था, 4 आवर्स पे मैच हो रहा था और हमें वीकली बेसिस पे स्ट्रैटेजी यहाँ मैच हो रहा था। आप देखो जो हमने स्ट्रैटेजी डिस्कस किया था, 20 ऊपर 50 नीचे, पहला कंडीशन मैच। स्टॉकेस्टिक आरएसआई 20 से 80 की तरफ जाता हुआ, दूसरा कंडीशन मैच, तीसरा स्टॉक, रिलेटिव स्ट्रेंथ 50 को क्रॉस करते हुए, यानी तीसरा कंडीशन मैच, और हमने यहाँ पोजीशन बनाया था और हमने यहाँ टारगेट रखा था 515 का, 515 तक का यहाँ टारगेट है, आने वाले टू टू वन ईयर के अंदर का ये टारगेट है। तो ये वीकली बेसिस पे हमने एनालिसिस किया था। अब आप देखो आज डेली बेसिस पे भी सही हो चुका है, हमारे पास सुपर ट्रेंड ने बाइंग सिग्नल यहाँ दे दिया है। हाँ, इसमें एक ये हो सकता है कि 462 या 470 पे जाके एक आपको रिटेस्ट मिले। 4 घंटे में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमको एक रिटेस्ट देखने को मिल सकता है जो कि 459 पे हो सकता है वापस आए और 20 के मूविंग एवरेज का एक सपोर्ट बनाते हुए फिर से ये जाएगा, क्योंकि जब भी ब्रेकआउट होता है ये सुपर ट्रेंड का तो एक रिटेस्ट तो होता है 80, 70 टू 80% के केस में। तो ये था तीनों stocks, और तीनों stocks का टारगेट ये अभी ओपन है। अब हम बात कर लेते हैं कि कल के लिए कौन सा बेहतरीन स्टॉक होगा जिसको हम गो थ्रू हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने आपको तरीका क्या बताया था स्टॉक सर्च करने का। आपको कुछ नहीं करना, आपको एंजल के डीमेट अकाउंट में जाना है, होम पे क्लिक करना है, व्यू मार्केट पे क्लिक करना है, डेरिवेटिव मार्केट, हमें ऐसे स्टॉक ढूंढने हैं जिसमें बड़े प्लेयर्स अपना पोजीशन बना रहे हों, यानी ये लॉन्ग बिल्डअप बड़े प्लेयर पोजीशन बना रहे हैं। शॉर्ट कवरिंग ऐसा स्टॉक जिसमें लोग आ, अपना शॉर्ट पोजीशन को काट कर बाइंग का पोजीशन यहाँ बना रहे हैं। तो इन दोनों में आपको स्टॉक ढूंढना है। दो से तीन स्टॉक डेली बेसिस के लिए काफी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले स्टॉक से। सो, जैसा कि हमने देखा ये long buildup and short covering में हमने सारे stocks को यहाँ देखे हैं। इसमें बहुत सारे stocks बहुत ज़्यादा परसेंटेज भग चुके हैं, आप देख सकते हैं six percent, seven percent, nine percent तक स्टॉक भग चुके हैं। तो इसमें तो हमारी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग stocks नहीं मिले, तो हम क्या करेंगे, nifty 50 के stocks में जाएंगे। यहाँ पे ये nifty के 50 stocks हैं उसमें जाएंगे, हम इसमें अपनी स्ट्रेटेजी टेस्ट कर, करेंगे। तो आइए हम देख लेते हैं अपनी स्ट्रेटेजी एशियन पेंट में। मैंने ये सारी स्ट्रेटेजी चेक कर ली है। एशियन पेंट में एक स्ट्रेटेजी है जो हमारे अकॉर्डिंग हमारे स्ट्रेटेजी पे मैच हो रहा है। तो देखते हैं एशियन पेंट कहता क्या है। अब आप देखिए, ये हम चार घंटे के चार्ट पे stocks को लगा लेंगे। 20 मूविंग एवरेज ऊपर, 50 जस्ट उसके नीचे, यानी पहला कंडीशन हमारा यहाँ मैच होता है। दूसरा 20 से 80 की तरफ जाना चाहिए। हालांकि ये देखिए ये ऑलरेडी 80, 80 को क्रॉस कर चुका है और ये 100 पे है, लेकिन अभी इसने इस तरीके का फॉर्मेशन नहीं बनाया है जो कि 80 से सेल करने का फॉर्मेशन है। तो ये एक वर्थ रिस्क टेकिंग है, हम रिस्क ले सकते हैं। क्यों रिस्क ले सकते हैं वो मैं बताऊंगा जब हम डे और वीक का चार्ट एनालिसिस करेंगे उसमें बताऊंगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कि आरएसआई भी 50 को 50 के ऊपर है, यानी तीसरा कंडीशन भी हमारा मैच है। तो ये तो चार घंटे के चार्ट में हुआ। यहाँ पे ये पहला कंडीशन हमारा मैच नहीं हो रहा है, ये ऑलरेडी 80 के ऊपर है। फिलहाल 100, 100 भी यहाँ से हो रहा है, 100 और 86 हो रहा है, बट ये वर्थ रिस्क टेकिंग है। मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, क्यों? हम एक दिन के चार्ट में देखेंगे। अब आप एक दिन का चार्ट यहाँ देखो, एक दिन के चार्ट में यहाँ पे जस्ट हमारा 20 ऊपर जा रहा है, यानी एक क्रॉस ओवर हो रहा है, 50 जस्ट उसके नीचे आएगा कल, और ऑलरेडी यहाँ पे 66 है, 66 से ऊपर की तरफ जा रहा है और यहाँ 50 से क्रॉस कर रहा है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स जो कि 62 पे है, यानी पहला कंडीशन, दूसरा कंडीशन और तीसरा कंडीशन ये मैच हो रहा है। टारगेट क्या हो जाएगा, 3221 पहला टारगेट हो जाएगा, दूसरा टारगेट हमारा हो जाएगा 3374। ये हो गया डे के बेसिस पे। और सेम चीज अगर हम वीक के बेसिस पे देख लेते हैं, आप वीक के बेसिस पे यहाँ देखो कितना परफेक्टली मैच हो रहा है, यानी 20 ऊपर, 50 मूविंग एवरेज उसके नीचे, पहला कंडीशन मैच, दूसरा 20 से 80 की तरफ जाता हुआ, यानी हमारा दूसरा कंडीशन मैच, और तीसरा जस्ट ये 50 को क्रॉस हुआ है, अभी 53 ही हुआ है, यानी हमारा तीसरा कंडीशन मैच।
तो डे और चार घंटा थोड़ा सा वीक भी है, फोर आवर और डे थोड़ा वीक भी है, तो आ, हमारा लेकिन ये वीकली पॉइंट ऑफ व्यू बहुत स्ट्रांग है, तो हम वीकली को फॉलो करेंगे। सो वीकली अब हमारा टारगेट क्या हो जाएगा, वीकली अगर आप देखेंगे तो वीकली टारगेट हमारा तो पहला तो ये हो जाएगा थ्री फोर टू थ्री का, जो कि ये तोड़ के एक बाइंग सिग्नल देगा। और जो दूसरा टारगेट हम बताएंगे तो वो हो जाएगा अपना न्यू हाई क्रॉस करेगा थ्री सेवन जीरो फाइव। तो एशियन पेंट हमारा पहला स्टॉक निकल के आता है, तो हम यहाँ मेंशन कर देंगे हमारा एशियन पेंट। सो देखिए हमने यहाँ एशियन पेंट ले लिया है। बत्तीस सौ पे हम एज्यूम कर रहे हैं कि कल मार्केट अगर ओपन होता है तो हम बत्तीस सौ के करीब में यहाँ खरीदेंगे। और हमारा जो स्टॉप लॉस होगा तो यहाँ पे जो मैंने स्टॉप लॉस लिया वो वीकली लिया है, क्योंकि मेरा जो यहाँ व्यू है, आप यहाँ देखेंगे व्यू है वो मैंने इस पे वीकली सेट किया है। वीकली के हिसाब से मैं स्टॉप लॉस ले रहा हूँ, वीकली मेरा टारगेट होगा। तो वीकली के हिसाब से ये करंट वीक चल रहा है जस्ट एक, और ये दूसरा वीक का लो हम लेंगे। दूसरा वीक का लो अगर आप देखेंगे तो क्या है, दूसरा वीक का लो है थ्री जीरो एट नाइन, तो जो हमने यहाँ डाला है थ्री जीरो एट नाइन। रिस्क पर शेयर आ रहा है वन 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 का, तो हम यहाँ पे मैक्सिमम लॉस हमारा कितना है सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ हमारा मैक्सिमम लॉस हमने लिया है एक शेयर पे। तो हम फाइव टू सिक्स थाउजेंड के बीच में मैक्सिमम लॉस रखेंगे, तो हमारा यहाँ पे जो क्वांटिटी हो जाएगा वो हो जाएगा फिफ्टी। और इसके अकॉर्डिंग हमारा टारगेट होगा थ्री थ्री वन वन जाएगा तो मुझे इतने का प्रॉफिट हो जाएगा, और थ्री फोर टू टू जाता है तो मुझे इसका जस्ट डबल यानी दस हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा। तो हम ये अपने एक्सेल शीट पे मेंटेन कर रहे हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने दूसरे स्टॉक की तरफ। सो, जो दूसरा स्टॉक हमें मिलता है nifty फिफ्टी में वो है इंडसइंड आईएनडी बैंक। तो इंडसइंड आईएनडी बैंक अगर आप यहाँ चार्ट देख रहे हैं तो यहाँ देखिए ट्वेंटी का मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी उसके नीचे, यानी पहला कंडीशन हमारा मैच। दूसरा ट्वेंटी से एटी की तरफ जाते हुआ स्टॉकिस्टिक आरएसआई, दूसरा कंडीशन हमारा मैच। तीसरा फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ये भी हमारा कंडीशन मैच। तो हमारा चार घंटे पे कंडीशन मैच है फोर आवर के चार्ट पे। अब देख लेते हैं क्या ये एक घंटे पे भी मैच है, तब हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। तो ये एक घंटे पे आप देखिए ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, एंड स्टॉकिस्टिक आरएसआई अभी चलना शुरू ही हुआ है, ट्वेंटी से एटी की तरफ हमारे पास पूरा टाइम है। और यहाँ पे आर आरएसआई जो है फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ, यानी पहला कंडीशन मैच, दूसरा कंडीशन मैच, तीसरा कंडीशन मैच। तो हम बिल्कुल इसमें पोजीशन बना सकते हैं। तो हमारा अभी इसमें आज का जो हाई लगा है वो है लगभग वन फाइव वन सेवन का, और इसमें जो रेजिस्टेंस और टारगेट और जो स्टॉप लॉस होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो वन फाइव वन सेवन पे आप ले सकते हैं, ये आपका पहला टारगेट होगा, पंद्रह सौ पैंतीस रुपये का पहला टारगेट होगा। दूसरा होगा सोलह सौ एक रुपये का, ये हमारा दूसरा टारगेट होगा सोलह सौ एक रुपये का। स्टॉप लॉस क्या होगा, ये पहला दिन चल रहा है, ये दूसरा, आ, ये करंट डे चल रहा है, उसके पहले का एक दिन, उसके पहले का दूसरा दिन का लो जो कि है वन फोर फाइव ज़ीरो। अब हम इसको अपने एक्सेल सीट में मेंटेन कर लेते हैं यहाँ। सो, हमने यहाँ पे मेंशन कर लिया आईएनडी बैंक का पंद्रह सौ बीस रुपए पर हम एज्यूम कर रहे हैं कि हम लेंगे। मान लीजिए मार्केट ओपन होता है पंद्रह सौ चौदह भी चल रहा है तो पंद्रह सौ बीस के अराउंड हम यहाँ पे लेते हैं। और हमारा जो स्टॉप लॉस होगा, हमारा जो व्यू है वो डेली बेसिस पे, तो डेली बेसिस हमने स्टॉप लॉस रखा है चौदह सौ पचास, रिस्क पर शेयर हमारा सत्तर रुपए का है, एक लाख उनतीस हज़ार investment होगा, हमको मैक्सिमम लॉस होगा फाइव थाउजेंड नाइन फिफ्टी का, जो कि हमारे सिक्स सिक्स थाउजेंड पर ट्रेड रिस्क के अंडर में है, यानी फोर पॉइंट सिक्स परसेंट का रिस्क है। हमारा जो पहला टारगेट है पंद्रह सौ नब्बे है, one is to one one के अकॉर्डिंग, वन इस टू टू के अकॉर्डिंग सोलह सौ साठ का है। और ये रहा हमारे पास चार्ट, तो हमको लगता है यहाँ सोलह सौ एक यानी वन इस टू वन या वन इस टू फाइव हम यहाँ पकड़ सकते हैं। तो ये हमारा हो गया दूसरा स्टॉक। अब चलिए बढ़ते हैं हम तीसरे स्टॉक की तरफ, देखते हैं तीसरा स्टॉक है मिल रहा है या नहीं मिल रहा, फिर हम बात करते हैं। सो जो कल के लिए हमारा तीसरा स्टॉक निकल के आता है वो है नौकरी। तो यहाँ आप देखिए नौकरी का जो चार्ट है वो कह रहा है ट्वेंटी का मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी का नीचे, यानी पहला कंडीशन हमारा यहाँ मैच हो रहा है। दूसरा स्टॉकिस्टिक आर एस I twenty से एटी की तरफ, यानी दूसरा कंडीशन भी हमारा मैच हो रहा है। और तीसरा आर एस I fifty से ऊपर, तो यानी फिफ्टी से ऊपर फिफ्टी पॉइंट टू फाइव है, तो तीसरा कंडीशन भी हमारा मैच हो रहा है। हालांकि क्लियरली ऊपर की तरफ जाएगा तो और अच्छी कंडीशन से मैच कर सकता था, लेकिन ये आ, वर्थ है रिस्क टेकिंग यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा एक रिस्क ले रहे हैं तो। अब चलिए हम सेम देख लेंगे कि क्या एक दिन के चार्ट में हमारा ये मैच कर रहा है। तो एक दिन का आप चार्ट देखो, ट्वेंटी का मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी ऊपर, जस्ट इसके ऊपर ऑलरेडी पिछले दो दिन से ग्रीन कैंडल बना हुआ है। ट्वेंटी से एटी की तरफ मूव कर रहा है स्टॉकिस्टिक आरएसआई, फिफ्टी नाइन है आरएसआई, तो यानी तीसरा कंडीशन भी हमारा मैच हो गया। हम यहाँ पोजीशन बिल्कुल बना सकते हैं। हमारा जो स्टॉप लॉस होगा ये करेंट डे चल रहा है, इसके पिछले दो दिन का लो रखेंगे। अब पिछले दो दिन का लो आप देखोगे तो फोर फाइव टू सिक्स है, बट हम जो सबसे ज़्यादा लो है उसको रखेंगे वो है फोर फाइव टू जीरो, और हमारा जो टारगेट हो जाता है वो हो जाता है फोर एट जीरो थ्री का पहला टारगेट हो जाता है, और जो दूसरा टारगेट होगा वो हो जाएगा फाइव टू जीरो वन का हमारा दूसरा टारगेट हो जाएगा। और जो हमारा एसएल होगा ऑलरेडी हमने आपको एसएल भी यहाँ पे बता दिया। तो चलिए अब इसको हम मेंटेन कर लेते हैं अपने एक्सेल सीट में। नौकरी स्टॉक हमने यहाँ सेलेक्ट किया है। सो हमने यहाँ मेंटेन कर दिया छियालीस सौ पे कल मार्केट मान लीजिए ओपन होता है तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि हम छियालीस सौ में इसको बाई करेंगे। हमारा जो स्टॉप लॉस होगा इसका लो होगा यानी फोर फाइव टू जीरो है, तो फोर फाइव टू जीरो हमने यहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन कर दिया। हमारा रिस्क पर शेयर कितना आता है, एटी रुपीज़ का आता है, और इसमें हमने सेवेंटी फाइव क्वान्टिटी ले लिया, यानी छः हज़ार का हमारा मैक्सिमम लॉस है, वन पॉइंट सेवन परसेंट का रिस्क है। फोर सिक्स एट जीरो जाता है तो वन इस टू वन यानी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हमारा प्रॉफिट होगा। फोर सेवन सिक्स जीरो जाता है तो ट्वेल्व थाउजेंड का हमारा प्रॉफिट होगा। सो, ये थे कुछ stocks कल के लिए जो हमने आपके लिए निकाले हैं। तो देखते हैं ये कल मार्केट में कैसा परफॉर्म करता है और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। लेते हैं तब से के लिए आपके इजाज़त। इसको फॉलो करिए इस stocks को और कल मार्केट जैसे ही ओपन होता है उसमें इसको टेस्ट करिए, तब आपको पता चलेगा कि मार्केट में ये सारी चीज़ें कैसे बिहेव करती हैं। मार्केट को डेली बेसिस पे देखिए, भले आपके पास पैसा हो या ना हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं इजाज़त। Keep learning, keep earning.